हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसे लिक्विड के बारे में बताऊंगा जो कि यदि आपके पशुओं में जिस प्रकार से अब सबसे ज़्यादा शिकायत देखने को मिल रही है, गायों के अंदर ज़्यादा दूध देने वाली जो गायें हैं या जो छोटे पशु हैं उसके अंदर भी इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है, जिसकी वजह से आपका Heat Stress, Heat Stroke के अंतर्गत आपका पशु आ जाता है, गर्मी लग जाती है, आपका पशु हाँफना स्टार्ट कर देता है। और अदर भी यदि दिक्कत आपके पशु में हो जाती है तो उसके लिए आपको किस तरह के लिक्विड का प्रयोग आप अपने पशु में करवाना चाहिए ताकि आपका पशु ज़्यादा सेफ रहे और अन्य बीमारियों से आ, आपके पशुओं को बचा सकें। इसके लिए कौन सा ऐसा लिक्विड आता है उसके बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा, तो वीडियो को स्किप करके मैं देखना, वीडियो को पूरी देखना, वीडियो पूरी देख लेंगे, आज आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा। क्योंकि मेरे पास इस तरह के बहुत ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कि सर इस तरह का कोई लिक्विड या टॉनिक बताएं यदि हमारे पशु में अब बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। ज़्यादातर जो डेयरी फार्मर हैं उनकी ये शिकायत ज़्यादातर देखने को मिल रही है कि हमारी जो गायें बहुत ज़्यादा दूध देने वाली गायें हैं वो बहुत ज़्यादा हाँफ रही हैं, हाँफना स्टार्ट कर देती हैं, मुँह से लार आ रही है, गर्मी यानी उसको लग चुकी है, Temperature भी उनका बढ़ चुका है, थोड़ी सांस लेने में भी उनमें दिक्कत आ रही है, मुँह फाड़ के सांस ले रही हैं। कहने का मतलब है कि वह Heat Stress में भी आ चुकी हैं। यदि आपका पशु गर्मी यदि आप ज़्यादा जो पड़ रही है पशुओं के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। इसमें क्या होता है कि जब यदि आपके पशु में ज़्यादा एनवायरनमेंट में यदि ज़्यादा गर्मी या ज़्यादा सर्दी या कोई भी एनवायरनमेंट ऐसा हो जो अति हो जिसमें मात्रा मौसम की, तो उसकी वजह से आपका पशु Stress में आ जाता है, तनाव में आ जाता है। तनाव में आ जाने के कारण कई बार आपके पशुओं का Temperature बढ़ जाता है और तनाव में आ जाने की वजह से दुधारू पशुओं का दूध भी डाउन हो जाता है, दूध भी बहुत प्रभाव आपके पशु में पड़ता है। रही बात आपका पशु खाना पीना जुगाली करना बंद कर देता है, कई बार तो इस तरह की दिक्कत भी हो जाती है कि पशु ज़्यादा Stress में आ जाता है तो Poisioning के केस में भी चला जाता है और आपके पशु में Diarrhea, दस्त की भी शिकायत हो जाती है। ये देखो आप कहेंगे कि इसके साथ Stress के साथ इस तरह का दिक्कत कैसे हो सकती है। हाँ, आपके पशु में इस तरह की दिक्कत भी अब इस तरह के पशुओं में केस देखने को मिल रहे हैं जो Heat Stress में आने के बाद में उनमें Diarrhea, Poisioning की केस शिकायत भी देखने को मिल रही है। यदि इस तरह की दिक्कत यदि आपके पशुओं में जब देखने को मिले तो किस तरह का लिक्विड आप अपने पशुओं में प्रयोग करना चाहिए। देखो मैं बात कर रहा हूँ आपको एक जो एक VSPL का आता है इलेक्ट्रोवियर, जो आपको दिख रहा है साफ साफ, इस लिक्विड टॉनिक का प्रयोग पशु में करवाया जाता है। देखो कहने का मतलब है कि ये टॉनिक आप अपने किसी भी क्षेत्र में यदि आपको मिले इलेक्ट्रोवियर तो आप अपने पशु में प्रयोग कर सकते हैं। ये इसके अंतर्गत होता क्या है, इसके अंतर्गत Electrolytes जो यदि आपके पशु में को Dehydration से बचाने के लिए, जो सोडियम पोटेशियम के लेवल को बनाए रखने के लिए और फोर्टिफाइड विथ विटामिन्स होती हैं, मिनरल्स भी होती हैं, एमिनो एसिड भी होती है, इसके अंतर्गत प्रोबायोटिक्स, यानी इस तरह का जो मिश्रण इसके अंतर्गत टॉनिक के अंतर्गत जो मिला हुआ है ये लिक्विड आता है, जो कि आपके पशुओं में आपके पशु की डाइजेस्टिव सिस्टम को भी मजबूत रखता है, आपके पशुओं को microflora की संख्या को भी आपके पशुओं को बढ़ाता है, ताकि आपका पशु Stress में जाने की बजाय यदि आपके पशु में भूख है वह कम न हो। ये भी इसका बहुत ही बड़ा रोल है। साथ में कई इस तरह के जो टॉनिक होते हैं जो सिर्फ Stress में काम करते हैं, यदि आपके पशु में जिस प्रकार से लू लग गई है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, तो उस स्थिति के दौरान भी इसका प्रयोग किया जाता है। यदि आपका पशु, यदि आपके पशु को एक स्थान से दूसरे स्थान पर अब यदि लेकर के आते हैं, यानी Transport करते हैं एक स्थान से जहाँ पर यदि आप लेके आते हैं वहाँ पर पशु आपका खाना पीना या कम कर देता है या कमज़ोर हो जाता है, तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस टॉनिक का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं, वहाँ पर भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। रही बात यदि आपके पशुओं के शरीर के अंतर्गत यदि पानी की कमी हो गई है, Dehydration का शिकार यदि आपका पशु हो गया है, तो उस स्थिति के दौरान भी इसका प्रयोग पशुओं में करवाया जाता है। जो यदि पानी की कमी आ जाने की वजह से क्या होता है कि आपका पशु सुस्त हो जाता है, धीरे धीरे आपका पशु कमज़ोर होने लग जाता है। आपके पशुओं में कमज़ोरी आने की वजह से आपके जो दुधारू पशु हैं उनका दूध तो डाउन होता ही होता है, साथ साथ उनमें खड़े होने की भी जो दिक्कत करता है। तो उस स्थिति के दौरान भी अब गर्मियों में, गर्मियों में यानी गर्मियों का एक रामबाण दवा है यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो। रही बात कौन से पशुओं को, सभी पशुओं को आप प्रयोग कर सकते हैं इस टॉनिक का। ऐसा नहीं है कि आप अपनी गाय भैंस को देना है। यदि आप जो लार्ज एनिमल्स हैं, बड़े पशु हैं, तो इन्हें आप इसकी डोज होती है 100 एम एल पर डे के हिसाब से कैसे भी दे सकते हैं। पानी में घोल करके आप अपने पशुओं को पिला सकते हैं या डायरेक्ट ओरली भी दे सकते हैं। जो स्मॉल एनिमल्स हैं, मीडियम साइज़ के पशु हैं, उन्हें आप 50 एम एल दे सकते हैं या उससे भी छोटे हैं तो आप उन्हें 20 एम एल का प्रयोग आप अपने जो कटड़े बछड़े हैं उनके अंतर्गत 20 एम एल का भी प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं। इसी तरह से पोल्ट्री फार्म के अंदर भी इसका प्रयोग करवाया जाता है। जिस प्रकार से 100 बर्ड्स जो हैं उनमें 100 एम एल आप इसकी डोज दे सकते हैं पर डे के हिसाब से। यानी कहने का मतलब है कि लगभग लगभग सभी तरह के पशुओं में इस तरह के टॉनिक का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशुओं में देखने को मिलता है।
देखो, इस तरह के टॉनिक का प्रयोग आप अपने पशु में यदि वेदर Stress है उसकी वजह से भी यदि आपका पशु Stress में आ गया तो भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। रही बात यदि आप अपने पशु की जो Vaccination करवाते हैं, टीकाकरण करवाते हैं, उसके बाद में यदि कई बार यदि पशु का जो Stress में आ जाने की वजह से दूध डाउन हो जाता है तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस टॉनिक का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। रही बात ये आपके पशुओं का एक energy टॉनिक है जो कि यदि आपके पशुओं के देंगे तो आपके पशु में बहुत ही अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा। रही बात जो इलेक्ट्रोवियर आता है, इस टॉनिक को आप कहीं पर भी किसी भी यदि वेटनरी जो मेडिकल स्टोर है वहाँ पर आप इसको खरीद सकते हैं। यदि आपको किसी भी यदि जो पूरे ऑल ओवर यदि आपको किसी स्टेट में नहीं मिल पाता है तो भी आप नीचे जाके कमेंट में लिखें, आपके लिए एक अलग से एक जो पूरे क्षेत्र में मिले अच्छा टॉनिक हो उसके बारे में भी आपको आने वाले समय में एक डिटेल से वीडियो मिल जाएगी। एक और बताना चाहता हूं कि ये टॉनिक आपके पशु में Heat Stress, लू गर्मी चपेट में आ गया उस स्थिति में Heat Stress और Heat Stroke में भी प्रयोग करता है, साथ में Poisioning और Diarrhea के अंदर भी आप अपने पशुओं में इसका प्रयोग करवा सकते हैं। इसी प्रकार रूमन की जो microflora की संख्या को बढ़ाने के लिए या आप अपने पशुओं को जो एम बैलेंस यदि आपके पशुओं की हो जाती है Dehydration के बाद में आपका पशुओं का, तो भी उस स्थिति के दौरान भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। देखो, जहाँ तक हो सकता है मैंने इलेक्ट्रोवियर के बारे में आपको शॉर्ट में सही और सटीक जानकारी देने की कोशिश की है। और रही बात ये जो यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है तो भी दे सकते हैं, ये प्रेगनेंसी सेफ है, प्रेग्नेंट पशु में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। देखो, यदि आपको और भी यदि जो टॉनिक के बारे में या लिक्विड पाउडर के बारे में अच्छे से जो पाउडर लिक्विड है जो आप गर्मियों में प्रयोग कर सकते हैं अपने पशु में, उनके बारे में आपको आने वाले समय में सही सटीक जानकारी के साथ आपको वीडियो मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी नीचे जाके आप कमेंट में लिखें, मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं, पशुपालक हैं, जितने पशुपालक हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सकता है आप शेयर कर दें ताकि उनको फ़ायदा हो। यदि उनमें पशु में इस प्रकार की यदि दिक्कत हो गई है तो वो स्टार्ट कर सकते हैं और आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। वैसे गर्मी में स्टार्ट भी कर सकते हैं पहले भी, ताकि आपका पशु इस तरह की बीमारी की चपेट में न आए। शेयर लाइक Subscribe कर लें और जो मेरे नए चैनल हैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर भी जाके उनको Subscribe कर सकते हैं। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।